Everyone, welcome to commerce lectures. I am neha. आज हम करेंगे class 11 business studies एंड आज का हमारा टॉपिक है जॉइंट वेंचर्स। सो देखते हैं गाइस जॉइंट वेंचर्स क्या होते हैं। joint venture का आसान सी भाषा में समझे तो ये मतलब है कि जब दो या दो से ज़्यादा फर्म्स आपस में मिलकर काम करती हैं तो वो joint venture कहलाता है। अब बुकिश लैंग्वेज में देखते हैं क्या लिखा है। Establishing a firm that is jointly owned by two or more parties or firms, यानी दो या दो से ज़्यादा लोग या दो या दो से ज़्यादा पार्टीज जो आपस में मिलके काम करेंगी। जॉइंट वर्ड है यानी दो या दो से ज़्यादा लोग ज्वाइन करेंगे और साथ में वो क्या करेंगे, पूल देयर रिसोर्सेस, यानी अपने रिसोर्सेज, चाहे उनके पास टेक्नोलॉजी हो चाहे उनके पास कैपिटल हो, सब कुछ इकट्ठा कंट्रीब्यूट करेंगे वो लोग आपस में। और कोई भी बिजनेस एक्टिविटी, ठीक है, कोई भी एक्टिविटी वो परफॉर्म कर सकते हैं, जैसे कि मैंने पहले बताया भी, रोड्स बना सकते हैं, ब्रिजेस बना सकते हैं, कुछ भी आपस में मिलके। और उसके बाद जो भी उसका प्रॉफिट होता है उस एक्टिविटी से मिलने वाला, या कोई लॉस हो जाता है उस एक्टिविटी से, दो, सो दोनों ही मिलके शेयर करेंगे। यानी चाहे पैसा डालना हो तो दोनों पार्टीज डालेंगी, चाहे प्रॉफिट या लॉस हो रहा हो तो दोनों पार्टीज को मिलेगा वो। तो ये होता है joint venture. इसके फायदे देखते हैं क्या advantages. देखो सबसे पहला एडवांटेज क्या है कि joint venture हम करते हैं, इससे हमें क्या बेनिफिट मिलता है। लार्ज अमाउंट ऑफ रिसोर्सेज, यानी अगर हमें काफ़ी सारा पैसा इकट्ठा करके कोई बिजनेस करना है तो हम joint venture के थ्रू कर लेते हैं। यानी जितने ज़्यादा पार्टनर्स होंगे उतने ही ज़्यादा लोग जो है पैसा कंट्रीब्यूट करेंगे, ज़्यादा लोग पैसा कंट्रीब्यूट करेंगे तो अपने पास बहुत ज़्यादा अमाउंट में पैसे आ जाएगा। आगे बढ़ते हैं, फॉरेन पार्टनर जो है, सपोज कोई फॉरेन कंट्री से कोई joint venture करना चाहता है हमारे कंट्री के साथ, हम लोकल पार्टनर हो गए क्योंकि हम तो अपने देश के निवासी हो गए, फॉरेन पार्टनर यानी जो दूसरे देश का निवासी है, वो अगर हमारे साथ बिजनेस करता है तो उसको किस चीज़ का बेनिफिट मिलता है, क्योंकि हमें तो पता है भाई कंपटीशन क्या है हमारे देश में, हमारे देश का कैसा कल्चर है, कैसे लोग हैं, क्या लैंग्वेज बोलते हैं, हमें तो सब कुछ पता है, लेकिन फॉरेन पार्टनर को तो नहीं पता है, तो वो इसको बेनिफिट हमें इससे मिलता है, लोकल पार्टनर से मिलता है। नेक्स्ट देखते हैं joint venture में क्या होता है। Both local and foreign firm share cost and risk involve in business, यानी दोनों ही पार्टीज, चाहे वो लोकल फर्म हो चाहे वो कोई बाहर के देश की फर्म हो, दोनों ही आपस में कॉस्ट यानी खर्चे जो हैं मिलकर सहन करेंगे और साथ में कोई रिस्क भी होगा तो दोनों ही मिलके बियर करेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, when a firm enters into joint venture with other firm, it also get access to new and bigger market. अब जैसे कि हम यूएसए के साथ बिजनेस कर रहे हैं, joint venture कर रहे हैं, तो हम अपने देश में तो सामान बेच ही रहे हैं, साथ में हमें न्यू मार्केट और बिगर मार्केट मिली है कहाँ की, यूएसए की भी। अब वहां पे भी हम अपना सामान बेच सकते हैं, अपने प्रोडक्ट्स बेच सकते हैं इंडिया के साथ साथ। अब limitations देखते हैं इसकी। सबसे पहला इसका नुकसान ये है देखो, when local firm shares its technology and trade secrets with local firms then there is always a risk of secret get leaked. अब हम लोग क्या है, हमारे साथ कोई टेक्नोलॉजी शेयर कर रहा है या सीक्रेट शेयर कर रहा है, हम किसी दूसरे इंसान के साथ अपनी टेक्नोलॉजी, अपने ट्रेड के सीक्रेट्स शेयर कर रहे हैं कि ऐसी बातें जो किसी को नहीं बतानी है, सिर्फ हमारे बिजनेस तक रहनी चाहिए। ऐसी बातें अगर हम किसी के साथ शेयर कर रहे हैं तो ऑफकोर्स भाई रिस्क है कि हमारा वो सीक्रेट जो है लीक हो जाए। हो सकता है, क्योंकि हम तो अपने को चलो नहीं बताएंगे किसी को अपने सीक्रेट, लेकिन जिसके साथ हम joint venture बना, बना रहे हैं क्या पता वो हमारे सीक्रेट्स लीक कर दे। नेक्स्ट चीज is the expertise and investment level of firms may not match. कभी कभी क्या होता है, एक फर्म ज़्यादा एक्सपर्ट होती है काम करने में, ठीक है, उसके पास ज़्यादा पैसा होता है, लेकिन दूसरी फर्म के पास इतना कैपिटल नहीं होता है, इतना पैसा नहीं होता, या वो इतना एक्सपीरियंस और एक्सपर्टाइज नहीं होता है उसके पास, तभी भी दिक्कत आ जाती है बहुत ज़्यादा। अब सोचो आप और आपका फ्रेंड मिलके कोई प्रोजेक्ट बना रहे हो, आपको सारी नॉलेज है, उसको बिल्कुल जीरो नॉलेज है, तो आपको तो गुस्सा आएगा ही ना कि भाई सारी मेहनत मैं ही कर रहा हूँ, ये कुछ भी नहीं कर रहा और क्रेडिट दोनों लेके जा रहे हैं। नेक्स्ट देखते हैं, डुअल ऑनरशिप है, यानी दोनों ही पार्टीज ऑनर होंगे उस joint venture के, तो कॉन्फ्लिक्ट यानी लड़ाई किस बात की आ सकती है भाई, कौन बिजनेस को कंट्रोल करेगा। अब जैसे कि आप और आपके पार्टनर मिलके बिजनेस कर रहे हैं तो लड़ाई हो सकती है ना, वो बोलेगा कि नहीं ऐसे काम करो, दूसरा बोलेगा नहीं ऐसे काम करो, लड़ाई तो हो सकती है। इसके बाद ये टॉपिक खत्म हुआ। Thanks for watching this video, please like share and subscribe.